Dhanteras Puja Vidhi, इस दिन पूजा कितने बजे करनी चाहिए? धनतेरस पर शुभ मुहूर्त में खरीदारी और भगवान धन्वंतरी और कुबेर देवता कुबेर की पूजा की जाती है। इससे मां लक्ष्मी प्रसन्न होती है। धनतेरस पर पूजा मुहूर्त और विधि यहाँ देखें। दिवाली के पांच दिन के पर्व की शुरुआत धनतेरस से होती है। इस दिन भगवान धन्वंतरी, आयुर्वेद के देवता कुबेर देव, मां लक्ष्मी की पूजा का विधान है। धनतेरस का दिन शुभ चीजों की खरीदारी जैसे सोना चांदी, वाहन, बर्तन, बही खाता, प्रॉपर्टी, इलेक्ट्रॉनिक सामान खरीदना शुभ फलदायी होता है। इनके प्रभाव से मां लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। धनतेरस 2024 में कब मनाई जाएगी, इस दिन किस मुहूर्त में पूजा करें, यम के नाम दीप कब प्रज्वलित करें, यहाँ जाने सारी जानकारी। धनतेरस पर क्यों खरीदते हैं बर्तन? धनतेरस पूजा को धनत्रयोदशी के नाम से भी जाना जाता है। धन्वंतरी भी इसी दिन अवतरित हुए थे, इसी कारण भी इस दिन को धनतेरस कहा गया है। समुद्र मंथन में भगवान धन्वंतरी कलश में अमृत लेकर निकले थे, इसलिए इस दिन धातु के बर्तन खरीदते हैं। धनतेरस 2024 पूजा मुहूर्त। धनतेरस 29 अक्टूबर 2024। कार्तिक कृष्ण त्रयोदशी तिथि शुरू 29 अक्टूबर 2024 सुबह 10.31। कार्तिक कृष्ण त्रयोदशी तिथि समाप्त 30 अक्टूबर 2024 दोपहर शून्य एक डॉट पंद्रह। पूजा मुहूर्त शाम शून्य छह डॉट इकतीस रात शून्य आठ डॉट तेरह। यम दीपम मुहूर्त शाम शून्य पाँच डॉट अड़तीस शाम शून्य छह डॉट पचपन। धनतेरस पूजा विधि। धनतेरस के दिन सुबह साफ सफाई के बाद सूर्योदय से पूर्व स्नान कर साफ या नए वस्त्र पहने। मुख्य द्वार पर रंगोली बनाएं। अपने कार्यस्थल, दुकान की भी सफाई करें। वंदनवार लगाएं। लक्ष्मी जी के पद चिन्ह बनाएं। भगवान धन्वंतरी को कृष्णा तुलसी, गाय का दूध और उससे बने मक्खन का भोग लगाना चाहिए। पीतल की वस्तु खरीदी हो तो जरूर उन्हें भेंट करें। धन्वंतरी स्तोत्र का पाठ करें। धन के देवता कुबेर और मां लक्ष्मी की षोडोपचार विधि से पूजा करें। कुमकुम, हल्दी, अक्षत भोग अर्पित करें। उत्तर दिशा में देवताओं की पूजा करें। शुभ मुहूर्त में खरीदारी करें।
जो भी खरीदे उसे पहले धनतेरस की पूजा में मां लक्ष्मी को अर्पित करें, फिर इस्तेमाल करना चाहिए। शाम को आटे से चौमुखा दीपक बनाना चाहिए। डॉट उसमें सरसों या तिल का तेल डालकर घर के बाहर दक्षिण दिशा में या दहलीज पर रखना चाहिए। धनतेरस पर यम के नाम दीपदान क्यों करते? धनतेरस के दिन शाम शुभ मुहूर्त में यम देव के निमित्त दीपदान किया जाता है। मान्यता है कि ऐसा करने से मृत्यु के देवता यमराज के भय से मुक्ति मिलती है। ये दीपक दक्षिण दिशा में लगाएं।